Jharokha channel में हम आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं। हमने UPSC, NET, राज्यों की सिविल परीक्षाओं और विभिन्न विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों को ध्यान में रखते हुए हिंदी साहित्य की रचनाओं की व्याख्याओं के वीडियो बनाए हैं। इनका लेखन प्रसिद्ध साहित्यकार और जाने माने अध्यापक श्री राजेंद्र चंद्रकांत राय ने किया है। इस बार हम आपके लिए कवि Suryakant Tripathi Nirala की विख्यात कविता Ram Ki Shakti Pooja का चौथा भाग लेकर हाजिर हुए हैं। हमने पूरी कविता को छोटे छोटे अंशों में बांटकर उन्हें पद क्रमांक दे दिए हैं। हमने ऐसा इसलिए किया है ताकि इस लंबी कविता को इत्मीनान के साथ समझा जा सके। इस बार हम पद क्रमांक 16 से लेकर पद क्रमांक 22 तक की व्याख्या कर रहे हैं। तो आइए प्रस्तुत है पद क्रमांक 16। सबसे पहले हम इस पद का पाठ करेंगे।
पद क्रमांक सोलह खिल गई सभा। पद निश्चय भल्लनाथ अके दिया वृद्ध को मान राम ने झुका मात। हो गए ध्यान में लीन पुनः करते विचार, देखते सकल तन पुलकित होता बार बार। कुछ समय अनंतर इंदीवर निंदित लोचन खुल गए, रहा निष्पलक भाव में मज्जित मन, बोले आवेग रहित स्वर से विश्वास स्थित माता, दशवर वज्योति, मैं हूँ आश्रित हो विद शक्ति से है खल महिषासुर मर्दित, जनरंजन चरण कमल तल, धन्य सिंह रचित। ये ये मेरा प्रतीक माथा समझा इंगित, मैं सिंह इसी भाव से करूँगा अभिनंदित।
शब्दार्थ इंदीवर निंदित यानी कमल के फूल को भी फीका करने वाला, मज्जित यानी डूबा हुआ, विद्ध यानी बंधा हुआ, मर्दित यानी चूर किया। संदर्भ संदर्भ इस प्रकार होगा। यह कवितांश Suryakant Tripathi Nirala जी के कविता संग्रह राग विराग में संकलित लंबी कविता Ram Ki Shakti Pooja से अवतरित है। प्रसंग इस तरह होगा। जाम्बवान जी के प्रस्ताव का उपस्थित सभा पर होने वाले प्रभाव का चित्रण किया गया है। व्याख्या करते हैं। जामवंत जी के सुझाव से सभा में प्रसन्नता छा गई। सभी लोगों ने उसकी सराहना की। श्री राम जी ने भी उसे उत्तम सुझाव बताकर अपना सिर झुका लिया। फिर वे ध्यान मग्न हो गए। समय सभी लोगों के मन में आनंद छाया हुआ था। कुछ समय के पश्चात नीलकमल को भी फीका बनाने वाले श्री राम के नेत्र खुल गए, पर उनका मन अब भी विचारों की गहराई में डूबा हुआ था। वे शांत तथा विश्वास से भरी हुई वाणी में बोले, हे माता, आप दस भुजाओं से युक्त हो, समस्त संसार को प्रकाश प्रदान करती हो। मैं आपकी शरण में आया हुआ हूँ। आपने ही महिषासुर राक्षस का विनाश किया था। मनुष्यों को आनंद देने वाले आपके चरणों के निकट गर्जना करने वाला सिंह धन्य है। हे माता, मैं आपका संकेत जान गया हूँ।
यह सिंह ही मेरा प्रतीक है। मैं इसकी तरह ही आपके चरणों में बैठकर आपकी आराधना करूँगा। अब पद लालित्य करते हैं। पहला, इस पंक्ति में पुनरुक्ति अलंकार है, देखते सकल तन पुलकित होता बार बार। दूसरा, इस पंक्ति में रूपक अलंकार है, जनरंजन चरण कमतल धन्य सिंह गर्जित। तीसरा, इस पंक्ति में व्यतिरेक अलंकार है, कुछ समय अनंतर इंदीवर निंदित लोचन। चौथा, समासिक शैली अपनाई गई है, तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है, नवीन छंद है। पद की विशेषता काली देवी की आराधना महिषासुरमर्दिनी के रूप में की गई है।
पद क्रमांक सत्रह सबसे पहले हम इस पद का पाठ करेंगे। कुछ समय तक स्तब्ध हो रहे राम छवि में निमग्न, फिर खोले पलक कमल ज्योतिर्दल लग्न। है देख रहे मंत्री सेनापति वीरासन बैठे उमड़ते हुए राघव का स्मित आनंद। बोले भावस्थ चंद्रमुख निंदित रामचंद्र, प्राणों में पावन कंपन भर स्वर में घमंद्र, देखो बंधुवर। सामने स्थिर जो वह भूधर शोभित शत हरित गुल्म तृण से श्यामल सुंदर पार्वती कल्पना है, इसकी मकरंद बिंदु गरजता चरण प्रांत पर सिंह वह नहीं सिंधु। दशदिक समस्त है हस्त और देखो ऊपर अंबर में हुए दिगंबर अर्चित शशि शेखर लख महाभाव मंगल पदतल धस रहा गर्व मानव के मन का असुर मंद हो रहा खर्व।
शब्दार्थ भावस्थ यानी भावों में निमग्न, मेघमंद्र यानी मेघ जैसी गंभीर वाणी, पावन कंपन यानी सात्विक अनुभव का कंपन, शतहरित गुल्म तृण यानी सैकड़ों वृक्षों से युक्त हरे बाग, अर्चित यानी पूजित। संदर्भ पहले की तरह ही रहेगा। प्रसंग प्रसंग इस तरह होगा। श्री राम स्वकल्पित दुर्गा देवी का वर्णन कर रहे हैं। अब व्याख्या करते हैं। इसो दिशाओं के स्वामी अस्त हो चुके हैं और आकाश में दिगंबर शिव पूजित हो रहे हैं। श्री राम कुछ समय तक दुर्गा देवी की कल्पित मूर्ति की छवि को निहारते हुए मौन ही रहे आए। तत्पश्चात उन्होंने दुर्गा देवी के ध्यान में लीन कमल की पंखुड़ियों जैसी अपनी पलकें खोली। उस समय समस्त योद्धा वीरासन में बैठे हुए व्याकुलता के साथ श्री राम की ओर ही देख रहे थे। चंद्रमा के सुंदर मुख को अपने मुख के आगे फीका बना देने वाले श्री राम रोमांच का अनुभव करते हुए अपनी मेघ जैसी गंभीर वाणी में बोले, हे बंधुवर, शेखो, हमारे सामने जो पर्वत है वह सैकड़ों हरित कुंजों से युक्त है। वह श्यामल और सुंदर भी है। वही देवी पार्वती का काल्पनिक रूप है। उन सघन नील कुंजों में पराग कणों के झरने सदैव झरते रहते हैं। उस पर्वत रूपी पार्वती के चरणों के निकट क्रोधी सागर गर्जना करता रहता है। वह असल में सागर नहीं, सिंह हैं। दशों दिशाएं दुर्गा देवी के दस हाथ हैं। आसमान में दिगंबर पूजनीय शिव सुशोभित हैं। उनके मंगलमय भावों के कारण अहंकार उनके चरणों में दबा जा रहा है। मानव मन की आसुरी वृत्तियों का विनाश हो रहा है। अब इस पद की पद सुषमा क्या है उसे भी देख लेते हैं। पहला, इन पंक्तियों में रूपक अलंकार है, फिर खोले पलक, कल ज्योतिर्दल ध्यान लग्न तथा मानव के मन का असुर मंद हो रहा खर। दूसरा, इस पंक्ति में व्यतिरेक अलंकार है, बोले भावस्थ चंद्रमुख निंदित रामचंद्र। तीसरा, इस पंक्ति में मानवीकरण अलंकार है। पार्वती कल्पना है इसकी मकरंद बिंदु तथा लख महाभाव मंगल पत्तल धस रहा गर्व। चौथा, इस पंक्ति में अपनहुति अलंकार है। गरजता चरण प्रांत पर सिंह वह नहीं सिंधु। पांचवा, सामासिक शैली अपनाई गई है। तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है। नवीन छंद है। विशेष दस दिशाएं इस प्रकार हैं: पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ईशान, नैऋत्य, आग्नेय, वायव्य, पाताल और आकाश।
अब पद क्रमांक 18 पहले इसका पाठ फिर मधुर दृष्टि से प्रिय कपि को खींचते हुए बोले, प्रियतर स्वर से अंतर सींचते हुए चाहिए हमें 108 कपि इंदीवर कम से कम अधिक और हो, अधिक और सुंदर। जाओ देवीदा उषः काल होते सत्वर तोड़ो, लाओ वे कमल लौट कर लड़ो समर। अवगत हो जाम्बवान से पथ दूरत्वर्ष भर हनुमान। राघव ने विदा किया सबको जानकर समय, सब चले सदैव राम की सोचते हुए विजय। निशी हुई विगतः नभ के ललाट पर प्रथम किरण फूटी, रघुनंदन के द्रग महिमा ज्योति हिरण।
शब्दार्थ देवीदा यानी एक तालाब विशेष जहां पर बड़ी मात्रा में कमल के फूल खिला करते हैं। दूरत्व यानी दूरी पर संदर्भ पहले की तरह ही रहेगा। प्रसंग प्रसंग इस तरह होगा। श्री राम के द्वारा हनुमान को दुर्गा पूजा में सहायक बनने के लिए कहा जाना अब व्याख्या करते हैं। इसके बाद श्री राम अपनी मीठी दृष्टि से हनुमान को अपनी ओर आकर्षित करके इतनी प्रेमय वाणी से बोले कि हनुमान का हृदय शीतल हो गया। श्री राम ने कहा, लमे कम से कम 108 कमल पुष्प चाहिए हैं, अधिक हो तो अच्छा ही होगा। प्रातःकाल होते ही तुम देवीदा सरोवर की ओर प्रस्थान करो, वहां से कमल पुष्प लेकर आओ, फिर विश्वासपूर्वक युद्ध में भी शामिल हो जाना। ऐसी आज्ञा पर लेने के बाद हनुमान ने उस सरोवर के बारे में, जो कि वहां बहुत दूर था, समस्त जानकारियां प्राप्त की। जानकारियां पा लेने के बाद श्री राम की चरण धूलि अपने सिर पर धारण की और परम प्रसन्नता के साथ अपने गंतव्य की ओर चल दिए। हनुमान के चले जाने पर विश्राम का समय जानकर श्री राम ने सभी वीरों को अपने अपने शिविरों के लिए विदा किया। तब सभी वीर अपने मनों में दयालु श्री राम की विजय की कामना करते हुए अपने अपने स्थानों को चले गए। जब रात्रि समाप्त हुई और सूर्य की प्रथम किरण से उजास फूटी, तब श्री राम के नेत्रों से महिमा रूप पर सुनहरी किरणें चारों ओर फैलने लगी। अब इस पद का पद सौष्ठव क्या है उसे भी जान लेते हैं। पहला, पूरे छंद में स्वभावोक्ति अलंकार है।
दूसरा सामासिक शैली अपनाई गई है। तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है। नवीन छंद है। विशेष इस पद में हनुमान के प्रति श्री राम के विश्वास की अभिव्यक्ति हुई है।
पद क्रमांक 19 पहले इसका पाठ है, नहीं शरासन, आज हस्त तूड़ी स्कंद, वह नहीं सुहता, निविड़ जटा, दृढ़ मुकुट बंध, सुन पड़ता सिंहनाद, रण कोलाहल अपार। उमड़ता नहीं मन, स्तब्ध सुधी है ध्यान धार। पूजोपरांत जपते दुर्गा, दशभुजा नाम, मन करते हुए मनन नामों के गुणग्राम, बीता वह दिवस। हुआ मन स्थिर इष्ट के चरण गहन से गहनतर होने लगा समाराधन।
शब्दार्थ निविड़ जटा दृढ़ याने घनी जटाओं को मजबूती के साथ बांधना, सुधी याने ज्ञानी, गुणग्राम याने गुणों का समूह, समराधन याने आराधना। संदर्भ पहले की तरह ही रहेगा। प्रसंग प्रसंग इस तरह होगा। इस पद में श्री राम के मन में छाए अवसाद की समाप्ति और नए विश्वास का आगमन वर्णित हुआ है। अब व्याख्या करते हैं। ये हाथों में धनुष और कंधे पर तरकश नहीं है। सिर पर जटाओं का ही मुकुट शोभा पा रहा है। अपने आसपास ही चलने वाले युद्ध की गर्जनाओं को सुनकर भी उनमें युद्धोचित उत्साह भी नहीं उत्पन्न हो रहा है। ज्ञान से परिपूर्ण श्री राम देवी दुर्गा के ध्यान में निमग्न है। वे पूजन करने के बाद दस भुजाओं वाली देवी दुर्गा का जाप कर रहे हैं। वे देवी के असंख्य गुणों का मनन भी कर रहे हैं। इसी तरह उनका यह दिन व्यतीत हुआ। श्री राम का मन अपनी इष्ट देवी के चरणों में एकाग्र हो गया। आराधना क्रमशः गंभीर से गंभीरतर होती जा रही थी। अब पद सौंदर्य जान लीजिए। पहला छंद में अनुप्रास अलंकार है। दूसरा सामासिक शैली अपनाई गई है। तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है। नवीन छंद है। विशेष इस पद में प्रतीकात्मक शैली अपनाई गई है।
पद क्रमांक 20 सबसे पहले पद का पाठ होगा। क्रम क्रम से हुए पार राघव के पंच दिवस, चक्र से चक्र मन बढ़ता गया, ऊर्ध्व निर्लस कर जप पूरा कर एक चढ़ाते इंदीवर। निज पुरस्चरण इस भांति रहे हैं पूरा कर। चढ़ षष्ठ दिवस आज्ञा पर हुआ समाहित मन, प्रति जप से खिंच खिंच होने लगा महाकर्षण, संचित त्रिकुटी पर ध्यान द्विदल देवी पद पर। जब के स्वर लगा कांपने थर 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 अंबर। दो दिन निहस्पंद एक आसन पर रहे राम, अर्पित करते इंदीवर जपते हुए नाम। आठवां दिवस मन ध्यान युक्त चढ़ता ऊपर कर गया, अतिक्रम ब्रह्मा हरि शंकर का स्तर हो गया विजित ब्रह्मांड पूर्ण देवता स्तब्ध हो गए दग्ध जीवन के तप के समारंभ। रह गया एक इंदीवर, मन देखता पार प्राय करने हुआ दुर्ग जो सहस्रार द्विप्रहर रात्रि साकार हुई दुर्गा छिपकर हंस उठा ले गई पूजा का प्रिय इंदीवर।
शब्दार्थ चक्र से चक्र का अर्थ इस प्रकार है, हठयोग की साधना में सात प्रकार के चेतना केंद्रों की कल्पना की गई है। सबसे नीचे मूलाधार चक्र तथा सबसे ऊपर सहस्रार चक्र होता है। साधना करने पर मनुष्य की चेतना ऊपर के चक्रों में सक्रिय होती जाती है। निर्लस याने आलस नहीं, पुनश्चरण याने मंत्र जाप। आज्ञा का तात्पर्य है कि आज्ञा चक्र दोनों भौं के बीच में स्थित, त्रिकुटी का तात्पर्य है कि दोनों भौं के बीच का स्थान। विद्वल याने दो दल, समारब्ध याने संस्कार, सहस्रार याने सहस्रदल कमल। संदर्भ पहले की तरह ही रहेगा। प्रसंग प्रसंग इस तरह होगा। इस पद में योग की भाषा में श्री राम की साधना का वर्णन किया गया है। व्याख्या करते हैं। इस प्रकार देवी दुर्गा की श्री राम के द्वारा की जाने वाली आराधना के पांच दिन व्यतीत हो गए। श्री राम की चेतना एक चक्र से होकर दूसरे चक्र में जाकर निरंतर ऊपर की ओर बढ़ती रही। इससे उनका मन और भी उदात्त होता चला गया। वे अपना स्तोत्र पाठ पूरा करते रहे। छठवें दिन उनकी चेतना आज्ञा चक्र में स्थिर हो गई। अब उनके अंदर की आकर्षण शक्ति क्रमशः बढ़ने लगी थी। ध्यान त्रिकुटी में जाकर स्थिर हो गया था। उनकी दोनों आंखें फूल की दो पंखुड़ियों जैसी प्रतीत हो रही थी तथा देवी दुर्गा के चरणों में जम गई थी। श्री राम के मुख से निकलने वाले जाप स्वर के कारण आसमान कांपने लगा। श्री राम बिना हिले डुले एक ही आसन पर दो दिनों तक बैठे रहे और देवी के चरणों में कमल पुष्प अर्पित करते रहे। आठवें दिन उनका ध्यानयुक्त मन ऊपर की ओर चढ़ता हुआ ब्रह्मा, विष्णु और महेश के स्तर को भी पार कर गया। तब समूचे ब्रह्मांड को ही उन्होंने विजित कर लिया। यह देखकर समस्त देवतागण विचलित हो गए। उन्होंने ऐसे दग्ध जीवन के संस्कार को जाना। इस तप से उनके तमाम संस्कार और कर्म बंधन जलकर नष्ट हो गए, अर्थात श्री राम जीवन मुक्त हो गए। अंततः देवी को अर्पित करने के लिए मात्र एक ही पुष्प रह गया। श्री राम का मन सहस्रसार चक्र रूपी अवरोध को पार करने के लिए उत्सुक हो चला था। समय रात्रि का दूसरा प्रहर था। रात्रि के अंधकार में छिपकर देवी दुर्गा वहां पर प्रकट हुई। वे मुस्कुराई और उस अंतिम पुष्प को चुपके से उठा ले गई। अब पद सौंदर्य जान लीजिए। पहला, इस पंक्ति में यमक अलंकार है, कर जब पूरा कर एक चढ़ाते इंदीवर। दूसरा, इन पंक्तियों में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, क्रम क्रम से हुए पार राघव के पंच दिवस प्रतिजब से खींच खींच होने लगा महाकर्षण, जबकि स्वर लगा कांपने थर थर थरंबर। तीसरा, इस पंक्ति में मानवीकरण अलंकार है, जबकि स्वर लगा कांपने थर थर थरंबर। चौथा, इस पंक्ति में व्यतिरेक अलंकार है, कर गया अतिक्रम ब्रह्मा हरिशंकर का स्तर। पांचवा, सामासिक शैली अपनाई गई है, तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है। नवीन छंद है। विशेष बंगाल में प्रचलित दुर्गा पूजा की अनुष्ठान विधि का वर्णन किया गया है।
पद क्रमांक 21 सबसे पहले पद का पाठ होगा यह अंतिम जप। ध्यान में देखते चरण युगल राम ने बढ़ाया कर लेने को नीलकमल। कुछ लगा न हाथ, हुआ सहसा स्थिर मन चंचल। ध्यान की भूमि से उतरे, खोले पलक विमल। देखा वह रिक्त स्थान, यह जप का पूर्ण समय। आसन छोड़ना असिद्धि, भर गए नयनद्वय। धिक जीवन को जो पाता ही आया विरोध। धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध जानकी। हाय उद्धार प्रिया का हो न सका, वह एक और मन रहा राम का जो न थका। जो नहीं जानता दैन्य, नहीं जानता विनय, कर गया भेद वह मायावरण प्राप्त कर जय। बुद्धि के दुर्ग पहुँचा विद्युत गति हत चेतन राम में जगी स्मृति हुए सजग पा भाव प्रमन। यह है उपाय, कह उठे राम ज्यो मंद्रित घन कहती थी माता मुझे सदा राजीव नयन। दो नील कमल है, शेष अभी यह पुरस्चरण पूरा करता हूँ, देकर माता एक नयन।
शब्दार्थ असिद्धि यानी साधना की असफलता, मंद्रित यानी मंद्र स्वर में गर्जन, प्रमन यानी प्रसन्नता, हत चेतन यानी चेतना रहित संदर्भ पहले की तरह ही रहेगा। प्रसंग प्रसंग इस तरह होगा। इस पद में श्री राम की परीक्षा लेने के लिए देवी दुर्गा का कमल पुष्प चुराना तथा श्री राम का अपनी आंख को ही अर्पित करने के प्रयत्न का वर्णन किया गया है। अब व्याख्या करते हैं। जाप का अंतिम चरण आने पर श्री राम ने अपने ध्यान में देवी दुर्गा के दोनों चरणों को स्थिर किया। नेत्र बंद किए हुए ही अंतिम पुष्प को उठाने के लिए हाथ बढ़ाया, परंतु पुष्प उनके हाथ में नहीं आया। फूल को न पाकर श्री राम का मन अधीर हो गया, उनका ध्यान भंग हो गया। नेत्र खुल गए। उन्होंने देखा कि वहां पर एक भी फूल नहीं बचा है। उन्होंने सोचा कि यह तो जप करने का समय है, यदि उन्होंने अपना स्थान छोड़ा तो उनकी साधना भंग हो जाएगी, अब तक की पूजा अर्चा सब व्यर्थ हो जाएगी। यह सोचकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। वे अपने आप को धिक्कारने लगे, विचार करने लगे कि उन्हें सदा ही विरोधों का ही सामना करना पड़ा है। सिद्धि के उन साधनों को भी धिक्कार है जिनकी खोज में वे पड़े रहे। हे जानकी, मुझे धिक्कार है कि मैं तुम जैसी प्रिया को रावण के बंधनों से मुक्त नहीं करा सका। निराला जी कहते हैं कि श्री राम का एक मन जो कि उनका बाह्य मन ही था वह व्यथित हो गया, परंतु उनका आंतरिक मन जरा सा भी न थका और न ही दीन हुआ। वह तो किसी भी तरह के विनय को ही न जानता था। वह किसी के आगे गिड़गिड़ाता नहीं, अपने पुरुषार्थ पर भरोसा करता था। बुद्धि ने उनकी चेतना को झकझोर दिया। जिस तरह बादलों के बीच में बिजली कौंधती है, उसी तरह उन्हें एक उपाय सूझा। वे गंभीर वाणी में अपने आप से ही कह उठे, यह उपाय। उन्हें स्मरण हुआ कि माता कौशल्या उन्हें राजीव लोचन कहा करती थी, अर्थात उनके पास तो दो दो कमल पुष्प हैं। उन्होंने देवी को संबोधित करते हुए कहा, हे माता, मैं अपनी एक आंख अर्पित कर इस अनुष्ठान को पूरा करता हूँ। अब पद सौंदर्य जान लीजिए। पहला, इस पंक्ति में व्यतिरेक अलंकार है, जो नहीं जानता दैन्य, नहीं जानता विनय, कर गया भेद व मायावरण प्राप्त कर जाए। दूसरा, इन पंक्तियों में रूपक अलंकार है, बुद्धि के दुर्ग पहुँचा विद्युतक्ति हतचेतन कहती थी माता मुझे सदा राजीव नयन। तीसरा, इस पंक्ति में उपमा अलंकार है, यह उपाय क्या उठे राम जो मंद्रित घन। चौथा, सामासिक शैली अपनाई गई है, तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है, नवीन छंद है। विशेष इस पद में श्री राम के आंतरिक गुणों का उद्घाटन किया गया है।
पद क्रमांक 22 पद का पाठ सुन लीजिए कहकर देखा तूणीर ब्रह्मशर रहा झलक, ले लिया हास्त लक लक करता वह महाफलक। ले अस्त्र वाम पर दक्षिण कर दक्षिण लोचन ले अर्पित करने को उद्यत हो गए सुमन जिस क्षण बंध गया बेधने को द्रग दृढ़ निश्चय कांपा ब्रह्मांड। हुआ देवी का त्वरित उदय साधु साधु साधक धीर धर्म धन धन्य राम ओ कह लिया भगवती ने राघव का हस्त थाम। देखा राम ने सामने श्री दुर्गा भास्वर वामपद असुर स्कंद पर रहा दक्षिण हरि पर। ज्योतिर्मय रूप हस्त दश विविध अस्त्र सज्जित मंद स्मित मुख लखुई विश्व की श्री लज्जित। है दक्षिण में लक्ष्मी सरस्वती वाम भाग दक्षिण गणेश कार्तिक बाएँ रणरंग राग मस्तक पर शंकर। पद पद्मों पर श्रद्धा भर श्री राघव हुए प्रणत मंद स्वर वंदन कर। होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन कह महाशक्ति राम के वदन में हुई लीन।
शब्दार्थ ब्रह्मशर यानी ब्रह्मांड, महाफलक यानी बड़े फल वाला, लकलक यानी जगमग, सुमन यानी प्रसन्न मन, भास्वर यानी तेजस्वी, स्कंद यानी कंधा, हरि यानी सिंह, श्री यानी शोभा, रणरंग राग यानी युद्ध के राग से सजा हुआ, कार्तिक यानी कार्तिकेय। संदर्भ पहले की तरह ही रहेगा। प्रसंग प्रसंग इस तरह होगा। इस पद में श्री राम जब अपना नेत्र उत्सर्ग करने हेतु तत्पर हो जाते हैं, तब देवी दुर्गा उनका हाथ थाम लेती हैं और विजय का वरदान देती हैं। अब व्याख्या करते हैं। श्री राम ने अपने तरकश की ओर देखा, उसमें ब्रह्म मंत्र से अभिषिक्त बाण दिखाई दिया। श्री राम ने उस बड़े फल वाले चमकदार बाण को निकालकर अपने हाथ में ले लिया। फिर उस बाण को बाएँ हाथ में लेकर अपनी आंख को बेधने का दृढ़ निश्चय किया। दस समय पूरा ब्रह्मांड ही कांपने लगा। यह देखकर देवी दुर्गा तुरंत ही उनके समक्ष प्रकट हो गई। उन्होंने श्री राम का बाण वाला हाथ थामकर कहा, है साधक वीर और धर्म को सर्वस्व मानने वाले श्री राम, तुम धन्य हो, पवित्र हो, तुम्हारा कल्याण हो। श्री राम ने देखा कि उनके समक्ष परम तेजस्वी स्वरूपा देवी दुर्गा अवतरित है। उनका बायां पैर महिषासुर के कंधे पर और दायां पैर सिंह पर टिका हुआ है। उनके दसों हाथों में विभिन्न प्रकार आयुध हैं। उनके मुख पर मुस्कान है। उनके आगे समस्त संसार की शोभा भी लज्जित हो रही है। उनके दाईं ओर लक्ष्मी और बाईं ओर सरस्वती विराजित हैं।
दाईं गोद में गणेश और बाईं गोद में कार्तिकेय हैं, मस्तक पर शिव सुशोभित हो रहे हैं। तब श्री राम गंभीर स्वर में उनकी वंदना करने लगे और उनके श्रद्धापूर्वक उनके चरणों में झुक गए। तब देवी ने कहा, है नवीन पुरुषोत्तम रब राम, तुम्हारी विजय होगी। ऐसा कहते हुए वे श्री राम के मुखमंडल में समा गई। अब पद सौंदर्य जान लीजिए। पहला, इस पंक्ति में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, ले लिया हस्त लक लक करता वह महाफल। दूसरा, इस पंक्ति में श्लेष अलंकार है, ले लिया हस्त लक लक करता वह महाफल। ले अर्पित करने को उद्यत हो गए सुमन। तीसरा, इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है, जिस क्षण बंद गया बेधने को दृढ़ दृढ़ निश्चय। चौथा, इस पंक्ति में रूपक अलंकार है, मस्तक पर शंकर, पद पद्मों पर श्रद्धाभर। पांचवा, सामासिक शैली अपनाई गई है, तत्सम शब्दों का प्रयोग हुआ है, नवीन छंद है। विशेष, इस पद में महाशक्ति के मातृ भाव का चित्रण हुआ है, सुखांत परिघटना निर्मित की गई है। तो यह था Ram Ki Shakti Pooja कविता के सोलहवें पद से बाईसवें पद तक की व्याख्या वाला चौथा और अंतिम भाग। कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।